चलिए hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. Start कर रहे हैं कौन सा पेपर है भाई? सीबीएसई एग्जामिनेशन 2018 का। अब आप सोच रहे होगे भाई इतना पुराना पेपर क्यों लगा रहे हैं? भाई practice makes the man perfect, तो इसलिए हम लोग इतनी पुराने पेपर की प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्योंकि इस तरीके जो 80 मार्क्स की स्कीम है, पहले ये 2018 में आया करती थी, उसके बाद से ये स्कीम दोबारा शुरू हो चुकी है। तो आइए देखते हैं कुछ उसी टाइप का पेपर हमारा आएगा। सीबीएसई बोर्ड का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, तो तैयारी करने के लिए सारे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। आइए स्टार्ट करते हैं देर ना करते हुए क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है। देखो बायो तो मुझ-, मुझसे बनती नहीं है, बायो आप लोग को पता है खुद से करना पड़ता है, बट थोड़ा सा हिंट विंट दे देता हूँ मैं। A Mendelian experiment consisted of the breeding pea plant, uh, bearing violet flowers with a pea plant bearing white flower. What will be the result of the F1 progeny? भाई साहब अपन को पता नहीं है, बट आप देख लीजिए इसका सोल्यूशन कुछ इस तरीके से दिया गया है। ये देखिए, ये F1 progeny का रिजल्ट दिया गया है। ये आपको मैं जो pdf है आपको मैं दे दूंगा, आप लोग प्लीज़ इसको pdf को अपडेट कर लीजिएगा। ओके, मेंडल एक्सपेरिमेंट का क्वेश्चन है, ध्यान से देख लीजिए, इसका सोल्यूशन है। चलो बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं। Write energy conversion that takes place in the hydro power plant. क्या बात है, क्या बात है भाई, हाइड्रो पावर प्लांट में कौन सा एनर्जी कंजर्वेशन होता है सबको पता है। काइनेटिक एनर्जी जो होती है टरबाइन की वो किसमें बदलती है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। एक मार्क्स का एकदम झंडू बाम क्वेश्चन आ गया भाई। अगला क्वेश्चन देखिए, a compound X on heating with excess of concentrate sulphuric acid 443 kelvin gives an unsaturated compound Y. लो भाई बत्ती गोल हो गई बच्चों की। देखा क्या होने वाला, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्या होगा, कौन सा कंपाउंड होगा। एक्स कह रहा है कि एक्स को गर्म किया, एक्स को अपन ने गर्म किया एक्सेस ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड में और 443 केल्विन पर, तो गर्म करने पर ही आपको क्या दे रहा है, एक कंपाउंड वाई दे रहा है। X also react with the sodium metal to involve a colorless gas Z. Identify X, Y and Z. Write the equation of the chemical reaction formation of Y and also write the role of the sulfuric acid. भाई इतनी सारी बात दे दी गई है, इतना सारा देख करके आप बहुत कंफ्यूज हो गए हो। अब आराम आराम से इस क्वेश्चन को समझो। देखो चलिए, तो ये क्वेश्चन भाई साहब आपके सामने लिखा हुआ, इस क्वेश्चन को बड़े आराम आराम से समझो। देखो यार क्या कह रहा है बच्चों, बच्चों देखो इतना कठिन नहीं है। अगर आपने कार्बन एंड कंपाउंड अच्छे से पढ़ा है तो आप बड़े बड़े क्वेश्चन को ले जाओगे। और बिलीव में ये क्वेश्चन कैसे बच्चे कर पाएंगे, ये क्वेश्चन कोई सामान्य बच्चे नहीं कर पाएंगे, जो अच्छे पढ़ने वाले बच्चे होंगे इस टाइप को। एक compound on heating X with excess concentrate excess of concentrate sulphuric acid, मतलब सल्फ्यूरिक एसिड के साथ गर्म करने पर आपको एक अनसैचुरेटेड कंपाउंड मिल गया। तो बेटो ये होता है क्या, C H three C H two O H, ये होता है एथाइल एल्कोहल। क्या होता है? एथाइल।
अल्कोहल।
और बेटा जब आप इसको गर्म करते हो, हाँ इसी को इथेनॉल बोलते हैं, तो एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में जब आप इसको 443 केल्विन पर गर्म करते हो तो बेटा एच टू एस ओ फोर, अरे क्या एस्टर बनेगा, कुछ भी बोल रहा है जनता के सामने, इधर देखो ध्यान दे, देखो 443 केल्विन में तो एच टू एस ओ फोर जो होता है बेटा ये होता है डिहाइड्रेटिंग एजेंट, ये पानी खींच लेता है।
एस्टर बनेगा।
क्या खींच लेता है?
पानी।
पानी। तो एक एच यहाँ को उड़ा दो और एक एच यहाँ को उड़ा दो, कट गया एच ओ एच, तो एच ओ एच को कल्टी मारो, ये देखो एच ओ एच मतलब एच टू ओ, और बच क्या गया भाई, दो कार्बन बन गया सी टू। हाइड्रोजन टोटल कितने थे, तीन दो पाँच और एक छः, छः में से दो निकल गए हैं तो कितना बचा है सी टू एच फोर, यानी C H two double bond C H two. देख लो सी टू एच फोर बन गया, और इसको भाई साहब कहते हैं इथीन। क्या बोलते हैं? इथीन बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? इथीन। तो बना क्या है भाई साहब, इथीन बना है। तो यस एक्स का पता चल गया, तो एक्स क्या था, एल्कोहल। एक्स क्या था, एल्कोहल। वाई का पता चल गया, वाई का पता चल गया भाई। अब आगे क्या कह रहा है, X also react with the sodium metal और इवॉल्व हाइड्रोजन गैस। कह रहा जो एक्स है, एक्स तो क्या था भाई, C S C two H five O H था कि नहीं था बोलो?
Yes sir.
एक्स था C two H five O H, और अगर ये सोडियम के साथ रिएक्ट करता है तो इसकी सोडियम के साथ रिएक्शन मैंने पढ़ा रखी है, टू ले लो यहाँ पे, और भाई साहब यहाँ पे देखो two C two H five तो बन जाता है C two H five O N A, O N A है ना, सोडियम एथॉक्साइड, सोडियम एथॉक्साइड, ये सोडियम है और ये क्या है, एथॉक्साइड, और कौन सी गैस निकलती है, हाइड्रोजन, क्योंकि दो एच लगे हैं, यस, तो हाइड्रोजन गैस यहाँ पे निकल जाती है।
Thought.
सोडियम के भी आपको दो मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे, तो ये बन गया है आपके पास में पूरा फॉर्मूला। तो आंसर एक्स भी पता चल गया, वाई भी पता चल गया, जेड भी पता चल गया। और लास्ट में क्या कह रहा है भाई साहब, लास्ट में कह रहा also write the role of the sulphuric acid of the reaction. Reaction में सल्फ्यूरिक एसिड का रोल बताओ, तो सल्फ्यूरिक एसिड क्या करता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट का काम करता है सल्फ्यूरिक एसिड।
Yes sir.
कितना बार बताऊं, डिहाइड्रेटिंग एजेंट का काम करता है, पानी सुखा देता है। बात नहीं मान रहे हो यार तुम लोग यार, समझ नहीं रहे हो। पानी सुखाता है dehydrating agent. H two S O four का काम क्या है, पानी सुखाना है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यस सर बोलना पड़ेगा आप, तो पानी सुखाने का काम कर दिया H two S O four. बोलो क्लियर है ना?
Yes sir.
चलिए तो आंसर देख लेते हैं इसी बात पे। एक्स की वैल्यू देखिए, एक्स यहाँ पे देखिए एक्स इथेनॉल है, ओके, वाई क्या है, C S two C S two है, इथीन है, ओके, और जेड क्या है, जेड है एच टू। और ये देखिए ये रिएक्शन लिखी हुई है, रिएक्शन को ध्यान से देखिए, ये रिएक्शन लिखी हुई है, ये रिएक्शन देखिए C S three C S two H है, इथेनॉल है और H two S O four है, हीट के साथ रिएक्ट कर दी, यहाँ पे इथीन बन गई और क्या निकल गया है,
हाँ दिख रहा है भाई।
S two
पानी निकल गया। Here sulphuric acid act as a dehydrating agent, मतलब पानी को निकालने वाला एजेंट काम करता है। बोलो क्लियर हो गया?
हाँ।
हाँ, और देखो अगली बार अगला रिएक्शन लिखा है कि जब इथेनॉल जो होता है अगर मेटल के साथ रिएक्ट करता है, ये है इथेनॉल, ये क्या है इथेनॉल, और मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो याद रखना इथेनॉल प्लस मेटल कौन सी गैस छोड़ेगा, हाइड्रोजन, और क्या बनाएगा, सोडियम एथॉक्साइड। क्या बनाएगा, सोडियम एथॉक्साइड। चलो क्वेश्चन हुआ समाप्त, क्वेश्चन नंबर फोर की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री खत्म हो भाई। क्वेश्चन नंबर फोर, हम्म, बायो का क्वेश्चन देखते ही मेरी बोलती बंद। Name one gustatory receptor and one olfactory receptor. अरे ऑलिफैक्टरी रिसेप्टर क्या होता है यार, ये तो पता है, नाक होती है। क्या होती है, नाक तो ऑलिफैक्टरी ऑर्गन है यार। देखते हैं रिसेप्टर, शायद नाक के अंदर कुछ लगा हो जो सूंघने का काम करता हो, रिसेप्टर अलग होते हैं। और गेस्चरी रिसेप्टर, गेस्चरी रिसेप्टर मुझे पता नहीं, ह्यूमन बींग। चलो आओ आंसर देख के पता चलते हैं। जो गेस्चरी रिसेप्टर होता है वो होता है टेस्ट बड्स। क्या होता है?
टेस्ट बड्स।
टेस्ट
अरे तुक्का सही फट हो गया भाई, receptor on nose, receptor on no, क्योंकि यार ऑलिफैक्ट्री से मालूम मेरे को क्या याद आया, ऑलिफैक्ट्री से मतलब सूंघने वाला, खुशबू वाला, मतलब पढ़ा लिखा नहीं हूँ ज़्यादा, मगर फिर भी ऑलिफैक्ट्री से क्या याद आ गया, सूंघने वाला।
No. हाँ यस सर।
चलो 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 अगला हो गया क्वेश्चन। अगली बात करते हैं भाई साहब, देखिए नेक्स्ट कंसेप्ट की। नेक्स्ट कंसेप्ट क्या कह रहा है, आ, ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है। हाँ, write A and B in the given chart of the neuron through which information travel in an electrical impulse. जो भाई साहब, तो यहाँ पर आपको लिखना है डेंड्राइट के बाद क्या आएगा, ए आएगा, बी आएगा, end point of the neuron. बल क्या आएगा, ए की जगह क्या आएगा, ए की जगह क्या आएगा, साइटॉन कह रहा है भाई साहब, सेन सेल बॉडी आएगा, बी की जगह।
बी में आएगा। साइटॉन वो सेल बॉडी सेल बॉडी वो एक्सॉन।
चलो देखते हैं आपको मिलेगा प्यार या घलेगी मार। तो पहले भाई यहाँ बिल्कुल सही भाई साहब, आपका ए की जगह आपके पास में आएगा साइटॉन। देखिए तो ए की जगह में क्या आ रहा है, साइटॉन आ रहा है, बी की जगह में क्या आ रहा है, एक्सॉन आ रहा है। बिल्कुल सही बात है भाई, ए की जगह में साइटॉन है और बी की जगह में एक्सॉन है, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर पांचवे की बात करते हैं, ये देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पांचवा। हो If the image formed by a spherical mirror for all position of the object front of it always erect and diminished. भाई साहब पहले देखना मिरर है क्या है, मिरर। कह रहा है कि मिरर के सामने बनने वाली इमेज जो होती है डिमिनिश्ड बनती है और सीधी बनती है। भाई साहब मिरर के सामने वाली इमेज और डिमिनिश्ड एक ही मिरर का केस है, कॉन्वेक्स। कौन सा केस है? Convex. What type of mirror, ढोल बजाओ भाई, कॉन्वेक्स से पता चल गया। Draw a level diagram to support your answer. Level diagram बनाना है, ये वाला डायग्राम, यहाँ से इमेज आएगी, फोकस से जा तो नहीं सकती है, वापस चली जाएगी, मगर इस जन्म न मिलेंगे अगले जन्म तो मिलेंगे, dot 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 dot. और यहाँ से दूसरी आने वाली रेज जो सेंटर ऑफ कर्वेचर को मान के जाएगी वो सीधे बैक हो जाएगी वापस। तो यहाँ पर आपको छोटी सी इमेज दिखेगी। देखो भाई साहब डायग्राम मैंने काफ़ी सारे पढ़ पढ़ पढ़ाया है। ये देखो, ओहो ये तो क्या बना दिया भाई साहब, ये फोकस वाला पॉइंट बना दिया है। तो answer, a convex mirror always produce erect and diminished image. Diminish मतलब छोटी बनाता भाई साहब। वेन एज उम्मी, अब, अब ये इन्फिनिटी वाला केस इन लोगों ने पूछा है शायद, इसलिए इन्फिनिटी का आंसर दे रहे हैं। देखो क्या लिखा है, draw a level diagram, wait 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 wait, all position का बोला है, ठीक है, मतलब दो डायग्राम बनेंगे बच्चों मेरे। देखो ऑल पोजीशन का बोला है, कितने पोजीशन का? ऑल, मतलब दो पोजीशन बनती है, एक इन्फिनिटी पर और एक एनीवेयर, एक इन्फिनिटी पर एक एनीवेयर। तो इन्फिनिटी पर होता मेरे बच्चों, तो देखो इस तरीके से आता है डायग्राम। बोलो हाँ या ना, बोलो क्लियर है ना? चलो आगे बढ़ो। दूसरा वाला डायग्राम याद है कि भूल गया? हाँ देखो भाई ये आया, when object is place anywhere between infinity and pole. अगर इन्फिनिटी और पोल के बीच में ऑब्जेक्ट कहीं भी बैठा हुआ है तो क्या होता है, एक रेस जो चलती है सीधे फोकस से, सॉरी पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस के, वो लौट करके वापस चली जाती है और ऐसा लगता है कि फोकस से होके आ रही है। बोलो यस कि नो, पक्का? और दूसरी जो रेज है जो सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जाती है, जिस जैसे गई थी उसी वहाँ से वापस चली जाएगी, और यहाँ पर बन गया आपका मिनरा। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? चलो मतलब तुम लोग की आंखें बिल्कुल ठीक है। तो ये इमेज आप लोग को दिख रहा है, ये बन गया आपका। चलो क्लियर हो गया। चलो फिर आगे चलें तो क्वेश्चन नंबर फाइव भी हो गया। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोला, डिकम्पोजिशन रिएक्शन रिक्वायर एनर्जी। हाँ भाई कुछ पूछना है क्या? अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव मतलब कि दो क्वेश्चन यहाँ पे दिए हैं, एक मतलब दो, दो क्वेश्चन नहीं है, एक क्वेश्चन के दो पार्ट है यहाँ पे। एक इन्फिनिटी वाला पार्ट है भाई, दो, दो पोजीशन पे आपके, दो पोजीशन में आपका इमेज बनता है ना, एक ये बनता है इन्फिनिटी वाला और एक आपका ये बनता है एनीवेयर, है ना, तो दोनों को बना दिया है ना, दोनों को बना दिया है। बोलो ठीक है, क्लियर है? चले फिर आगे। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है देखते हैं। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, decomposition reaction require energy either in the form of heat और लाइट, ओके, हीट और लाइट और electricity for breaking down the reactants.
और
Write one equation each for the decomposition reaction where energy is supplied in the form of the heat light. भाई तीनों रिएक्शन लिखनी है। हीट वाले डिकम्पोजिशन को बोलते हैं थर्मल डिकम्पोजिशन, लाइट वाले को बोलते हैं क्या, इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन। हाँ हाँ क्या बात है भाई साहब, फोटो का डिकम्पोजिशन बिल्कुल सही बात है। और इलेक्ट्रिसिटी वाले को क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन। चलो तो तीनों का नाम लिख दो, याद हो गए कि नहीं याद है? C A C O three, heat दे दी टूट गया, C A O plus C O two, हाँ या ना? यस। और इसी का उल्टा कर देते हैं तो कॉम्बिनेशन हो जाता है। बोलो हाँ या ना? C A O plus C O two बन जाता है सी ए सी ओ थ्री। अगर उल्टा कर दोगे तो कॉम्बिनेशन, और ऐसे टूट गया तो डिकम्पोजिशन। और हीट प्रेजेंट है तो कौन सा टाइप का डिकम्पोजिशन, थर्मल डिकम्पोजिशन। सनलाइट की बात करोगे, सनलाइट देके टू ए जी सी एल, बोलो ऐसा नो।
Two A G C L.
Yes.
अरे कौन से कलर का होता है? व्हाइट कलर का। किस कलर का होता है? व्हाइट कलर का। और बन जाता है टू ए जी टूट करके सी एल टू। ए जी का कौन सा कलर होता है बच्चों मिले? ग्रे। चलो अगला देखो बेटा, इलेक्ट्रिसिटी डिकम्पोजिशन। ये देख लो भाई, मम्मम पानी, हाँ या ना, एच टू ओ दे दिया, इलेक्ट्रिसिटी पास कर दी, हाँ या ना, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या हो गए?
Yes sir.
अलग अलग। बोलो क्लियर है कि नहीं क्लियर है?
Yes.
चलो डन, अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सातवां, two M L of sodium hydroxide solution. ओहो, अरे दो एम एल हो, दस एम एल हो, हमारी भाषा में तो केवल होता है N A O H. Two M L of sodium hydroxide solution is added to few piece of the granulated zinc. ये ले लो भाई जेड एन। अरे याद आ गया मुझे सोडियम जिंकेट। क्या याद आ गया?
Yes sir.
Sodium zincate, N A Z N O two, है ना, ऐसे ही होता है, हाँ, N A Z N O two, ठीक है ना, two N A two Z N O two.
हाँ। यस। तो यहाँ तो दो पहले
तो भाई साहब यहाँ लगाओ ना, यहाँ पे two N A Z N O two, N A two Z N O two, N A two Z N O two, बिल्कुल सही है, N A two Z N O two.
ज़्यादा हो।
और कौन सी गैस लिबरेट होगी? हाइड्रोजन, ठीक है ना। चलो आगे देख लेते हैं। Few piece of granulated zinc metal taken in a test tube, when the contents are warmed a gas evolve with which bubble through a soap solution, जो कि बबल से निकलती सोप सॉल्यूशन में, before testing write the equation of the chemical reaction evolve and test the, और इस गैस को टेस्ट, अरे भैया हाइड्रोजन को टेस्ट करने वाला पॉप साउंड है ना, टेस्ट से टेस्ट करते हैं। Name the gas which will be evolve the same metal react with the dilute solution of the strong acid. कह रहा है कि अगर आप, कह रहा है अगर इसी मेटल को, इसी मेटल को अगर आप एसिड के साथ रिएक्ट करोगे, अरे यार तो सेम गैस निकलती है ना, क्योंकि पता तो है कि मेटल के साथ अगर एसिड भिड़ाओगे तो metal plus acid equal to metallic salt plus कौन सी गैस बच्चों? हाइड्रोजन। कौन सी गैस? हाइड्रोजन। चलो भाई साहब देख।